नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Vivek Bhardwaj. आप देख रहे हैं हमारा चैनल Technology with Vivek. दोस्तों, आज के वीडियो में लेकर आए हैं, आप लोगों ने देखा होगा जो gmail एड्रेस, gmail आईडी जो आप चलाते हैं, आ, उसमें काफ़ी सारे mails आ जाने के बाद जो है उसका डेटा फिल होने लगता है और जो आपको पंद्रह जी बी का फ्री अमाउंट मिलता है वो भी धीरे-धीरे भरने लगता है। तो दोस्तों, ऐसी स्थिति में आपको जो है अगर अपने इनबॉक्स से चेक करना है कि कोई बड़ी पीडीएफ फाइल्स या कोई बड़ा अटैचमेंट आपके आ, मेल में आया हो तो उसको आप एक बार में कैसे सेलेक्ट करके डिलीट कर सकते हैं, ये आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। आपको चलना है gmail पर, और gmail पर आने के बाद सर्च बॉक्स में देखिए दोस्तों, मेरे सर्च बॉक्स में आपको काफ़ी सारे ये मिल जाएंगे। जैसे लिखा है हैश और सेमी कॉलन लगा है अटैचमेंट, सामने लिखा है larger semicolon ten M B, twenty M B, one M B, five M B. आप ये देख सकते हैं दोस्तों, ये वो मेथड है जो भी आप सेलेक्ट करेंगे उतने एम बी के ईमेल्स जो अटैच होंगे, जो सेंड किए गए होंगे, जो आपके पास आए होंगे, वो सभी जो है यहाँ पर आ जाएंगे। मैं सबसे पहले आपको ट्वेंटी एम बी लेकर चलता हूँ। मैं ट्वेंटी एम बी पर यहाँ क्लिक करूँगा। ये देखिए दोस्तों, ये जो फ़िल्टर आउट होकर जितने भी मेल आ रहे हैं ये मैंने खुद को ही किए होंगे। ये सारी फाइल्स, ये सारे फ़ोटोज़ जो है बीस एम बी से बड़े हैं, इसलिए ये सब यहाँ पर आ गए हैं। अब आपको करना क्या है, ये अब आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है और सेलेक्ट करने के बाद जो है ये आप इस तरीके से सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिए ये सेलेक्ट हो गया है और अब ऊपर आप जो ऑप्शन देख रहे हैं यहाँ से आप इसको डिलीट कर सकते हैं। मैं आपको टेन एम बी का भी दिखा देता हूँ। आ, ये देखिए दोस्तों, यहाँ से हम ट्वेंटी एम बी हटा देते हैं, सेमी कॉलन लगाते हैं और इसके बाद हम लिखते हैं अब टेन एम बी। जैसे ही हम टेन एम बी लिखेंगे, ये देखिए अब टेन एम बी के टेन एम बी से ऊपर जितने भी फाइल्स यहाँ पर लगा कर भेजे गए होंगे ये आप देख सकते हैं। ये इनको भी आप इसी तरीके से सेलेक्ट कीजिए, देन सेलेक्ट करने के बाद आप जो है इनको यहीं से डिलीट कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये बहुत आसान सा तरीका है आपकी gmail आईडी को, इनबॉक्स को मैनेज करने का और किस तरीके से आप जो है इसको आपका डेटा जो है बहुत जल्दी आप खाली कर सकते हैं और जो बड़ा अमाउंट का डेटा है उसको आप एक बार में यहीं से डिलीट कर सकते हैं। यह आसान सी ट्रिक इस वीडियो में आपको बताई। मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरा नाम है Vivek Bhardwaj. Thank you.